आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे देश में एक सुप्रीम कोर्ट होता है, जिसे आप लोग सर्वोच्च न्यायालय के नाम से भी जानते हैं। इसे आप लोग उच्चतम न्यायालय के नाम से भी जानते हैं। और इसमें आप लोग देखेंगे वर्तमान में आपके 33 अन्य न्यायाधीश देखने को मिलेंगे, एक आपका मुख्य न्यायाधीश देखने को मिलेगा। और आपको बता दूं, अभी हाल ही में उनचासवें मुख्य न्यायाधीश आपके uday umesh lalit को बनाया गया है, यूयू ललित को बनाया गया है। तो आज हम लोग यूयू ललित के बारे में बात करेंगे और हम लोग सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी कुछ पॉइंट देखेंगे और न्यायाधीशों की नियुक्ति किस तरह से होती है उस पर भी हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को सुप्रीम कोर्ट के बारे में बता देते हैं। आप सभी जानते हैं कि एक संवैधानिक संस्था है और किसी को किसी पर भरोसा हो या ना हो, सरकारों पर भरोसा हो या ना हो, पुलिस व्यवस्था पर भरोसा हो या ना हो, लेकिन आप सभी जानते हैं कि हमारी जो सर्वोच्च न्यायालय है उन पर भरोसा हमें रहता है कि वो हमारे साथ न्याय करेंगे। तो पहले आप लोग देखेंगे कि 1 अक्टूबर 1937 में फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के रूप में स्थापना हुई थी। बाद में आप देखेंगे 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिल जाती है और 28 जनवरी 1950 में Supreme Court of India के रूप में इसकी स्थापना होती है। और संविधान का अनुच्छेद 124 आप लोग देखेंगे तो इसमें सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है। किसकी? सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात की गई है। और आप सभी लोग ये भी देखेंगे कि इसके अगर हम लोग मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो राष्ट्रपति साहब करते हैं इसके मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति। और संविधान का अनुच्छेद 124(2 के तहत कॉलेजियम की मदद से एक तरह से इसकी नियुक्ति की जाती है। किसकी? सुप्रीम कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की। और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते समय भारत के राष्ट्रपति को भारत के मुख्य न्यायाधीश से विचार विमर्श करना पड़ता है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। आप लोगों के मन में एक भी और सवाल आ रहा होगा कि सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए अर्हताएं क्या होनी चाहिए? तो वह भारत का नागरिक होना चाहिए, वह किसी उच्च न्यायालय में या दो या दो से अधिक उच्च न्यायालयों में न्यूनतम 5 वर्ष तक न्यायाधीश रह चुका हो, या फिर आप देखिए किसी एक या अधिक उच्च न्यायालयों में न्यूनतम 10 वर्ष तक वह अधिवक्ता रह चुका हो और राष्ट्रपति की राय में पारंगत विधि बेच-, विधि वेत्ता हो, वो आप देखिए न्यायाधीश बन सकता है। और सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं ना, इनका कार्यकाल 65 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक होता है।
यानी कि आप देखिए कि एक तरह से आप जिस जब इनकी पैंसठ साल आयु हो जाएगी तो इन्हें इस्तीफा यानी कि पद छोड़ना पड़ेगा। और सर्वोच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश होता है ये अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति साहब को दे सकता है। और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए अगर हम लोग बात करें तो संसद के दोनों सदनों में अपने कुल बहुमत से जो कि उपस्थिति और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से कम ना हो, एक प्रस्ताव पारित करना होता है, उसके बाद इसे हटाया जा सकता है। और जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं इनका वेतन और भत्ता भारत की संचित निधि से दिए जाते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम लोग यूयू ललित के बारे में। इससे पहले आप सभी जानते हैं कि आपके विजय कौन, नथलापति वेंकट रमना, जिन्हें आप लोग एन बी एन वी रमना के नाम से जानते हैं, ये अड़तालीसवें आपके मुख्य न्यायाधीश थे और उनचासवें आपके यूयू ललित बने हैं। और कुछ पिक्चर देख लीजिए इनकी, और इनका संबंध महाराष्ट्र से है, देख लीजिए महाराष्ट्र भी देख लीजिए। ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें महाराष्ट्र आपको देखने को मिल जाएगा। ये है मुंबई, इसकी राजधानी है। और आप सभी जानते हैं कि महाराष्ट्र के बारे में बात करें तो एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, विधान परिषद में आप देखेंगे अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में आपको 19 सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में 48 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। अब बात करते हैं हम लोग यूयू ललित के बारे में। जैसा कि आपको बताया इनका पूरा नाम uday umesh lalit है और आप देखेंगे कि इनका जन्म 9 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को महाराष्ट्र में हुआ था। इनकी गिनती सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पर उन चुनिंदा जजों में होती है जिन्होंने ऐसे ऐसे ऐतिहासिक फैसलों में शामिल रहे हैं जो पूरे देश में काफी दिनों तक चर्चा का विषय भी रहे हैं। आप देखेंगे जैसे 2017 का तीन तलाक का मामला ले लीजिए, और इसकी सुनवाई भी इन्होंने की थी और इसे असंवैधानिक करार देने वाले जजों की बेंच का भी ये हिस्सा रहे हैं। एक आप देखिए पद्मनाभ स्वामी पर इनके भी फैसले को पूरे देश में काफी प्रशंसा मिली थी। इतना ही नहीं, एक आप देखेंगे पॉस्को एक्ट आया था जिसमें स्क्रीन टू स्क्रीन मामले में इनकी बेंच ने ही फैसला दिया था। एक आपने देखा होगा सलमान खान से काला हिरन का मामला जुड़ा हुआ है। काला हिरन शिकार मामले में भी अभिनेता सलमान खान का केस भी इसमें शामिल है। और उन्होंने भ्रष्टाचार के एक मामले में आप देखेंगे पंजाब के उस समय के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह और अपनी जन्मतिथि से जुड़े एक मामले में पूर्व सेना प्रमुख जनरल वी के सिंह का प्रतिनिधित्व भी किया है। तो इस तरह के चर्चित केसों से भी इनका नाम जुड़ा रहा है।
और आप देखिए काफ़ी दिनों से एक सभी केस पेंडिंग में पड़े हुए थे और इनके फैसलों ने आप देखिए सुर्खियां बटोरी। वकील से सीधे सुप्रीम कोर्ट जज बने थे। अपने सौम्य स्वभाव के लिए जाने जाने वाले ललित ऐसे दूसरे चीफ जस्टिस होंगे जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने से पहले किसी हाई कोर्ट के जज नहीं थे और वो सीधे वकील से इस पद पर पहुंचने वाले पहुंचने थे। और इनसे पहले अगर आप देखें तो 1971 में देश के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश एस एस एम सीकरी ने यह उपलब्धि हासिल की थी। उनके बाद इनका दूसरा नंबर आता है। आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तिरासी में वह बार में शामिल हो गए थे, बार एसोसिएशन में। 1986 में आप देखेंगे शीर्ष अदालत में प्रैक्टिस कर रहे हैं और फिर आप देखेंगे उन्होंने उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ बानवे तक पूर्व अटॉर्नी जनरल सॉलिसिटर जे सोराबजी के साथ काम किया। और फिर आप देखेंगे 9 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को इनका जन्म और वकील के रूप में भी इन्होंने काम किया। और आप देखेंगे कि जस्टिस ललित जून उन्नीस सौ तिरासी में एक वकील के रूप में काम किया और दिसंबर 1985 तक बॉम्बे उच्च न्यायालय में प्रैक्टिस की इन्होंने। जनवरी 1986 में उन्होंने दिल्ली में प्रैक्टिस शुरू की। अप्रैल 2004 में वह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा वरिष्ठ अधिवक्ता के रूप में नामित किए गए। वह दो कार्यकाल कार्यकालों के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय की कानूनी सेवा समिति के सदस्य भी रहे हैं और 13 अगस्त 2014 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त हुए थे। और 2021 में आप देखेंगे राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष के लिए भी इनकी नियुक्ति हुई थी। और जैसा कि आपको बताया कि संविधान के अनुच्छेद 124 के उपबंध में के दो में प्रावधान के तहत प्रदत्त शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए हमारे जो राष्ट्रपति होते हैं ना, ये आप देखेंगे न्यायाधीश की नियुक्ति करते हैं। अब आप कहेंगे कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है, तो आप सभी जानते हैं कि आपके राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य आपके भाग लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। अभी हाल ही में द्रौपदी मुर्मू को देश का राष्ट्रपति बनाया गया है, चुना गया है। और आप सभी जानते हैं कि दूसरी महिला राष्ट्रपति है। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी ये आप लोग बताइएगा। और आपको बता दूं कि पहली आदिवासी राष्ट्रपति है। और जो उड़ीसा राज्य आप देखते हैं ना, देख लीजिए उड़ीसा को देख लीजिए, ये उड़ीसा आपको देखने को मिलेगा, भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। यहाँ से संबंध रखने वाले पहली राष्ट्रपति बने हैं कौन? द्रौपदी मुर्मू। और आप देखेंगे इनका 8 नवंबर को पैंसठ साल के हो जाएंगे, तो आप देखेंगे इनकी 8 नवंबर तक एक तरह से आप देखेंगे इनका कार्यकाल रहेगा और 3 माह से कम का होगा इनका कार्यकाल। 3 महीने के लिए मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं।
तो एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं uday umesh lalit की है, यूयू ललित की है। इसमें हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में की भी बात कर ली है। और एक बात और आपको बता दूं, राज्यों में आप देखते हैं कि आपके हाई कोर्ट होते हैं। जैसे आप लोग जाएंगे कहाँ, उत्तर प्रदेश में जाएंगे तो आप सभी को मालूम होगा कि कहाँ है उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट, आपको देखने को मिलेगा कहाँ है, इलाहाबाद में, प्रयागराज के नाम से जिसे आप लोग अब जानते हैं। किसके नाम से? प्रयागराज के नाम से अब आप लोग इसे जानने लगे हैं। मध्य प्रदेश में जाएंगे तो आप लोगों को जबलपुर में देखने को मिलेगा। कहाँ? जबलपुर में देखने को मिलेगा। तो ये भी याद रखिएगा। और संविधान का अनुच्छेद दो सौ चौदह, टू वन फोर, इसके अंतर्गत आप देखेंगे उच्च न्यायालय की स्थापना की बात होती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जो उच्च न्यायालय होते हैं ना, हाई कोर्ट होते हैं ना, इसके मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश और संबंधित राज्य के राज्यपाल के परामर्श के बाद होती है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अधिकतम आयु सीमा बासठ साल रखी गई है। बासठ साल तक ये अपना कार्यकाल पूरा कर सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट में पैंसठ साल रखी गई है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। कई बार आप देखते हैं कि आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस बन जाते हैं इनसे। चलिए, और किसी के बारे में बात करनी हो अगर तो आप लोग उसका नाम नीचे लिख सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।